दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। दोस्तों, स्कूल की पढ़ाई पूरी होने के बाद हम अपने पर्सनल और प्रोफेशनल डेवलपमेंट के लिए अलग अलग अपॉर्चुनिटीज़ की तलाश में लग जाते हैं। आमतौर पर साइंस के स्टूडेंट्स इंजीनियरिंग या मेडिसिन फील्ड चूज करते हैं, जो अपने आप में एक अच्छे ऑप्शन है। लेकिन यदि आप कुछ अलग करना चाहते हैं तो forensic science में कैरियर एक ग्रेट अपॉर्चुनिटी हो सकता है। यदि आप भी इस फील्ड में इंटरेस्ट रखते हैं तो एक इंटरैक्टिव कैरियर आपका इंतजार कर रहा है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम 12th के बाद फोरेंसिक साइंस कोर्स से जुड़ी पूरी जानकारी देने जा रहे हैं। दोस्तों, फोरेंसिक साइंस विज्ञान की एक ऐसी interdisciplinary branch है जो सभी साइंस सब्जेक्ट यानी कि chemistry, biology, physics और mathematics के सार का सही मिश्रण है। इसका use basically crime scenes पर पाए जाने वाले किसी भी और हर प्रकार के physical evidence को recognize, identify, examine और testify करने के लिए किया जाता है। दोस्तों, modern judiciary system forensic science के expertise और ability पर काफ़ी हद तक depend करती है। इस काम में आपका efficient, fair और accurate होना सबसे महत्वपूर्ण है। दोस्तों, forensic science का इस्तेमाल क्रिमिनल केस को इन्वेस्टिगेट करने और लीगल प्रोसीजर के लिए होती है। इसमें कई डिसिप्लिन शामिल होती है। इसमें साइंस की कई फील्ड जैसे कि chemistry, biology, physics, geology, psychology, social science और इंजीनियरिंग शामिल होती है। किसी क्रिमिनल केस में आपने फॉरेंसिक रिपोर्ट का नाम तो जरूर सुना होगा। इसकी मदद से यह पता लगाया जाता है कि कोई क्राइम किस परिस्थिति में हुआ। क्रिमिनल का पता लगाने में भी इससे मदद मिलती है। हैंडराइटिंग मैचिंग में भी फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स मदद करते हैं। forensic scientist किसी इन्वेस्टिगेशन के दौरान एविडेंस को कलेक्ट करते हैं। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि आर्किमिडीज दुनिया के पहले forensic scientist थे। forensic scientist बनने के लिए आपको एक सर्टेन एजुकेशनल पाथ पर चलना होगा। दुनिया भर में बहुत सी यूनिवर्सिटी है जो 12th के बाद forensic science में ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट और डॉक्टरेट लेवल पर अलग अलग कोर्सेज ऑफर करती है। तो आइए इंडिया में ऑफर होने वाले forensic science के कोर्स को जान लेते हैं। दोस्तों, forensic science में career बनाने के लिए आपको साइंस सब्जेक्ट से 12th पास होना जरूरी है। 12th क्लास में आप पीसीएम या पीसीबी कोई भी सब्जेक्ट ले सकते हैं। अगर 12th में आपके 80% से ज्यादा नंबर होंगे तो यह आपके लिए ज्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि बहुत से कॉलेज मेरिट के आधार पर भी एडमिशन लेते हैं। इसके अलावा मैक्सिमम कॉलेज में एडमिशन एंट्रेंस एग्जाम्स के थ्रू होता है। इस एंट्रेंस टेस्ट में all India forensic science entrance test यानी कि ए I F set एक नेशनल लेवल का एंट्रेंस टेस्ट है। इसके अलावा इंडिया में कुछ यूनिवर्सिटीज में admission out, G SAT, NEST, C G PAT और B H U U A T जैसी एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू भी होता है। इसी के साथ आपके अंदर एक अच्छी कम्युनिकेशन स्किल भी होनी चाहिए, ताकि जब कभी कोर्ट में आपको अपनी बात रखनी हो तो आप घबराए नहीं। इसके साथ आपकी लैंग्वेज कम्युनिकेशन और राइटिंग स्किल भी अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि इस काम में आपको बहुत सी रिपोर्ट तैयार करनी होती है जिन्हें कोर्ट अथवा इन्वेस्टिगेशन कमेटी के समक्ष रखना होता है।
दोस्तों, 12th के बाद फोरेंसिक साइंस में सर्टिफिकेट, डिप्लोमा या बैचलर डिग्री का कोर्स कर सकते हैं। सर्टिफिकेट और डिप्लोमा तीन महीने से लगभग डेढ़ साल का कोर्स होता है। वहीं 12th के बाद सबसे ज्यादा किए जाने वाले फोरेंसिक साइंस कोर्स यानी कि बीएससी फोरेंसिक साइंस तीन साल का एक अंडर ग्रेजुएट कोर्स है, जो स्टूडेंट्स को ह्यूमन एनाटॉमी और फिजियोलॉजी की नॉलेज देता है। इस कोर्स के जरिए आप फोरेंसिक साइंस में कैरियर बनाने के सभी जरूरी नॉलेज और स्किल्स जैसे कि document verification, handwriting analysis, criminal photography आदि से इक्विप्ड हो जाएंगे। दोस्तों, बैचलर डिग्री ऑब्टेन करने के बाद एमएससी करने के लिए तीन तरह के कोर्स मौजूद होते हैं। इनमें से प्रत्येक कोर्स को करने में लगभग दो साल का समय लगता है। आप किसी भी कोर्स को चूज कर सकते हैं। इन कोर्स में MSc in forensic science, MSc in forensic science and criminology और MSc in info security and cyber forensic शामिल है। दोस्तों, फोरेंसिक साइंस में मास्टर करने के लिए स्टूडेंट्स को ग्रेजुएशन में 60% के साथ physics, chemistry, botany, biochemistry, microbiology, B pharma, BDS या अप्लाइड साइंस में ग्रेजुएशन होना जरूरी है। दोस्तों, वहीं अगर आप एक डॉक्टर हैं यानी कम से कम आपके पास एमबीबीएस की डिग्री है तो आप फॉरेंसिक मेडिसिन एंड टॉक्सिकोलॉजी में एमडी कर सकते हैं। इस कोर्स को करने में भी दो साल का समय लगता है। मास्टर करने के बाद आप पीएचडी भी कर सकते हैं। अगर आप फोरेंसिक साइंस के प्रोफेसर बनना चाहते हैं तो पीएचडी करना आपके लिए बहुत ही बेहतरीन होगा। पीएचडी करने के लिए तीन साल का समय लगता है। दोस्तों, फोरेंसिक साइंस एक्सपर्ट बनने के लिए जितने भी कोर्स के बारे में हमने आपको बताया उन सभी के लिए आपको अलग-अलग फी पे करना पड़ता है। डिग्री और डिप्लोमा दोनों के लिए जैसे टाइम पीरियड अलग-अलग होती है वैसे फी भी अलग-अलग होती है। फी का ज्यादा या कम होना इस बात पर डिपेंड करता है कि आप किस यूनिवर्सिटी से पढ़ाई कर रहे हैं। अगर आप बैचलर डिग्री प्राप्त करना चाहते हैं तो इसके लिए कम से कम आपको पैंतीस हजार से ढाई लाख रुपए तक का खर्च आ सकता है। वहीं अगर आप मास्टर करते हैं तो आपको ट्वेंटी थाउजेंड से टू लाख तक का खर्च आ सकता है और पीएचडी करने के लिए लगभग पैंतालीस हजार से डेढ़ लाख तक का खर्च आता है। दोस्तों, अगर आप फोरेंसिक साइंस में कैरियर बनाना चाहते हैं तो आपको इसकी नॉलेज जरूर होनी चाहिए कि वो कौन से डिपार्टमेंट्स हैं जो फोरेंसिक साइंस एक्सपर्ट्स को नौकरी देते हैं। अगर आप पहले से ही जानकारी रखेंगे तो समय आने पर आने वाली वैकेंसी का पता चलते ही आप अपनी मनपसंद जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आप intelligence bureau, crime investigation bureau, law firms, central government science forensic labs, quality control bureau, universities, police department, private detective agencies और डिफेंस एंड आर्मी में जॉब अप्लाई कर सकते हैं। फोरेंसिक साइंस के फील्ड में गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों सेक्टर में कैरियर के मौके मिलते हैं। फिलहाल अधिकतर जॉब गवर्नमेंट सेक्टर में ही मिलती है। पुलिस, लीगल सिस्टम और इन्वेस्टिगेटिव सर्विसेज जैसी जगहों पर जॉब के अच्छे ऑप्शंस होते हैं। फोरेंसिक साइंटिस्ट इंटेलिजेंस ब्यूरो और सीबीआई की ओर से हायर किए जाते हैं। इसके अलावा आप मास्टर डिग्री या पीएचडी के बाद टीचिंग के फील्ड में भी जा सकते हैं। दोस्तों, इंडिया में इस सेक्टर में सैलरी अलग-अलग प्रोफाइल के अकॉर्डिंग बदलता रहता है। शुरुआती सैलरी 20 से पच्चीस हजार होती है, जो बाद में 3 से 4 लाख तक जा सकती है। गवर्नमेंट सेक्टर में काफी अट्रैक्टिव सैलरी मिलती है। दोस्तों, फोरेंसिक साइंस में काफी वाइड स्कोप है। आपको कई गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर में जॉब मिल सकती है। इससे आपकी स्किल्स और नॉलेज में बढ़ोतरी होगी। डिग्री पूरी होने के बाद आप खुद का बिजनेस भी कर सकते हैं। आप अपना फॉरेंसिक सर्विस ऑफिस खोल सकते हैं। दोस्तों, दुनिया भर में क्राइम अनलिमिटेड होते हैं, इसलिए इस फील्ड में जॉब के काफी अच्छे मौके हैं।
दोस्तों, उम्मीद करता हूँ 12th के बाद फोरेंसिक साइंस का यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको समझ में भी आ गई होगी। दोस्तों, इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें और ऐसे ही नॉलेजेबल और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें और साथ ही वीडियो के अपडेट के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।